Hello students, welcome to online classes. I am Chetna Patidar in your science teachers. आज हमारा टॉपिक है chapter-8 Motion. मोशंस का मीन्स होता है यहाँ पर गति। मोशंस क्या होते हैं, मोशंस के सभी कॉन्सेप्ट को हम शॉर्ट में यहाँ पर पढ़ते हैं। अब हम देखते हैं मोशंस। मोशंस में गति एंड रेस्ट। हमारी बॉडी पैटर्न या फिर कोई भी चीज़ होती है उसमें दो ही चीज़ें होती है। किसी भी ऑब्जेक्ट में दो ही चीज़ें होती है। फर्स्ट होता है रेस्ट और दूसरा होता है Motion. अब रेस्ट, अब body is said to be a state state of rest when its position does not change with respect to a reference point. क्या होता है यहाँ पर? Reference point. Rest क्या होता है? ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट या बॉडी को रेस्ट की पोजीशन में हम तब कहते हैं जब वो क्या करता है, रेफरेंस पॉइंट के बिना अपनी पोजीशन चेंज नहीं होती है या रेफरेंस पॉइंट से अपनी पोजीशन को चेंज नहीं करते हैं, उसे बोलते हैं हम रेस्ट। रेस्ट मीन्स आराम। Motion, Motion मीन्स गति। अब body is a said to be in motion when position changes is a respect to be reference point. क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट या बॉडी को Motion में हम तब कहते हैं जब वो अपनी पोजीशन रेफरेंस पॉइंट के द्वारा चेंज कर लेता है, उसे क्या बोलेंगे हम, Motion. किसी भी ऑब्जेक्ट या बॉडी को Motion में हम तब कहते हैं जब वो अपनी पोजीशन किसी भी रेफरेंस पॉइंट के द्वारा चेंज कर लेता है। और जो हमारा Motion होता है वो थ्री टाइप का होता है। देखो, first linear motion, circular motion और ऑसिलेटरी Motion. अब यहाँ पर क्या होता है, जो सर्कु-, लीनियर Motion होता है हमारा वो कैसा होता है, एकदम स्ट्रेट लाइन में होता है। लीनियर Motion कहता है हमारा ऐसा एकदम स्ट्रेट लाइन में होता है, उसे हम बोलते हैं लीनियर। सर्कुलेटरी Motion क्या हो गया हमारा, एकदम सर्कल में रहता है इस टाइप से, ये हो गया हमारा सर्कल, इसको हम बोलते हैं सर्कुलेटरी Motion या सर्कुलर पाथ पर चलता है। ऑसिलेटरी Motion में क्या होता है, ये क्या होता है, दोनों डायरेक्शन में होता है, इधर भी और इधर भी, इसको बोलते हैं हम ऑसिलेटरी Motion। ये आगे और पीछे मूव करता है। एग्जाम पेंडुलम, पेंडुलम में कैसे इधर कभी इधर घूमता है, कभी इधर घूमता है, कभी इधर कभी इधर, इधर और इधर, इस प्रकार इसका भी एग्जाम्पल है ऑसिलेटरी Motion का। अब हम देखते हैं इसको आगे, Motion की फिजिकल क्वांटिटीज़। फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या-क्या होती है मोशंस में, उसके डेफिनेशन देखते हैं। It is a physical property of material that can be measured. It is to be two types. क्या हो गया यहाँ पर, जो फिजिकल क्वांटिटी वो क्या हो गई, किसी भी मटेरियल की एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसमें जिसमें क्या करते हैं, मेजर किया जा सके, मेजर करते हैं, इसको हम बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। मेजर्ड, किसी भी क्वांटिटी को मेजर्ड करना, इसको हम बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। यह कितना टाइप की हो गई यहाँ पर, टू टाइप के। फर्स्ट क्या है, scalar quantity. It is a physical quantity having only magnitude not direction. Example speed and distance. क्या होता है, जो स्केलर क्वांटिटी होती है वो एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी होती है जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड, जो मैग्नीट्यूड होता है वो डायरेक्शन चेंज होती, मैग्नीट्यूड चेंज होता है और इसमें सॉरी मैग्नीट्यूड होता है और डायरेक्शन नहीं होती है। अब मैग्नीट्यूड क्या होता है, नंबर वाली वैल्यूज़ को हम बोलते हैं यहाँ पर मैग्नीट्यूड, ये नंबर वाली वैल्यू। अब नंबर वाली वैल्यू कैसे कि हाइट हो गई हमारी, हाइट में भी नंबर्स आता है, किलोग्राम, किलोमीटर्स, इनमें सब में क्या होता है, नंबर्स रहते हैं, तो इन सबको क्या बोलते हैं हम, मैग्नीट्यूड। और डायरेक्शन मीन्स क्या होता है यहाँ पर, दिशा, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये सब क्या हो गई हमारी डायरेक्शन। स्पीड डिस्टेंस, ये हमारे स्केलर क्वांटिटी के एग्जाम्पल हो गए। अब हम देखते हैं vector quantity. It is a physical quantity having both magnitude as well as direction. क्या होता है, जो वेक्टर क्वांटिटी होती है वह एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होता है। मैग्नीट्यूड भी होता है और साथ साथ ही डायरेक्शन भी होता है। एग्जाम्पल में क्या है, velocity, acceleration, displacement, momentum, force, ये सब क्या हो गए हमारे वेक्टर क्वांटिटी के एग्जाम्पल हो गए। अब हम इसको आगे देखते हैं, physical quantities of motion. Motion में कौन कौन सी फिजिकल क्वांटिटी होती है उसके बारे में देखते हैं। यहाँ पर कितनी है, distance, displacement, speed, velocity, uniform and non uniform motion, acceleration, graphs और इक्वेशन ऑफ मोशंस। अब यहाँ पर distance, displacement, velocity, uniform motion, equation of motion, ये सब क्या होता है, बहुत आईएमपी टॉपिक है हमारा। जो इक्वेशन ऑफ मोशन होता है ये मोस्ट आईएमपी टॉपिक होता है, इसको आप अच्छे से क्लियर करें और इसके नोट्स भी अच्छे से कंप्लीट करें। अब हम इसको आगे देखते हैं। फर्स्ट क्या है हमारा यहाँ पर, डिस्प्लेसमेंट। अब हम देखते हैं डिस्टेंस, सॉरी डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या होता है, the actual path length travelled by an object, it is called distance. कोई भी ऑब्जेक्ट किसी पाथ पर अगर ट्रेवल करता है या किसी रास्ते पर ट्रेवल करता है तो उस रास्ते की क्या होती है, उस रास्ते की जो डिस्टेंस होती है, लंबाई होती है, उसको ही हम क्या बोलते हैं, डिस्टेंस। रास्ते की जो लंबाई होती है उसे हम डिस्टेंस कहते हैं। It is a scalar quantity. जो डिस्टेंस होती है वो कैसे होती है, स्केलर क्वांटिटी में होती है। It is always positive and can not be zero. इसमें क्या होता है, यह हमेशा पॉजिटिव होता है, कभी भी जीरो नहीं होता है। It's SI unit is metre. इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर।
डिस्टेंस की एसआई यूनिट होती है मीटर। इस पे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी बन सकते हैं कि डिस्टेंस की एसआई यूनिट तो हमको लिखना है मीटर। इसे हम एक एग्जाम्पल के द्वारा भी देख सकते हैं कि कोई भी एक यहाँ पर व्हीकल्स है, जैसे कि कोई भी एक गाड़ी है, अगर वो यहाँ से यहाँ तक चलने के लिए कितना टाइम लेती है, उसकी डिस्टेंस मतलब पाथ की जो लंबाई होती है वो क्या है, यहाँ पर ए बी सी जो लंबाई होती है उसे हम क्या बोलते हैं, डिस्टेंस, उसने कितनी डिस्टेंस कवर की। अब हम इसको आगे देखते हैं, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? The shortest distance between initial position and final position is called displacement position. क्या होता है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच सबसे छोटा डिस्टेंस होता है उसे हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। अब इनिशियल पोजीशन क्या होती है, जहाँ से बॉडी या फिर कोई ऑब्जेक्ट होता है जहाँ से स्टार्ट करते हैं, जैसे यहाँ से स्टार्ट किया इन्होंने चलना, तो ये हो गई हमारी इनिशियल पोजीशन। यहाँ से चलना स्टार्ट किया इन्होंने और यहाँ जाके ख़त्म कर दिया, तो ये हो गई हमारी फाइनल पोजीशन। इन दोनों के बीच में जो सबसे छोटा होता है, सबसे छोटा डिस्टेंस क्या हो गया यहाँ पर, जैसे वन लिखा, टू लिखा, थ्री लिखा है, तो यहाँ पर वन सबसे छोटा है तो उसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इस एग्जाम्पल में भी हम देख सकते हैं कि ये हमारी इनिशियल पोजीशन हो गई, सॉरी ये हमारी इनिशियल पोजीशन हो गई और ये हमारी फाइनल पोजीशन हो गई। अब हम देख सकते हैं इन सबके बीच में सबसे छोटी डिस्टेंस हमारी क्या हो गई यहाँ पर टेन, तो जो टेन हो गई वो हमारी क्या हो गई, डिस्प्लेसमेंट। अब हम तीसरा देखते हैं इसमें स्पीड। स्पीड एंड वेलोसिटी को साथ में ही दे रखा है ताकि इसके डिफरेंस भी हमको कंफर्म हो जाए। स्पीड्स क्या होती है, the distance travelled by a body per unit time. क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट या बॉडी के द्वारा पर यूनिट टाइम में जितना भी डिस्टेंस होता है उसे हम स्पीड कहते हैं। जितनी भी दूरी होती है उसको हम क्या बोल देंगे, स्पीड, गति। स्पीड, स्पीड का यहाँ पर फॉर्मूला देखते हैं, speed is equal to distance upon time. ये क्या है स्पीड का formula. It is scalar quantity, जो हमारी स्पीड होती है वह स्केलर क्वांटिटी में होती है। It's always positive, it's always positive, यह हमेशा क्या होती है, स्पीड हमेशा पॉजिटिव होती है। It's SI unit metre प्रति सेकेंड, जो स्पीड होती है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर प्रति सेकेंड। यह एक मोस्ट आईएमपी टॉपिक होता है, इसको हमेशा ऑब्जेक्टिव के रूप में एग्जाम में पूछा जाता है कि स्पीड की एसआई यूनिट क्या है, तो हमको लिखना है मीटर प्रति सेकेंड। इसके बाद हम देखते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी क्या होती है हमारी, the distance travelled by body per unit time in given direction. Velocity में क्या दिया रखा है, the distance travelled by.
गिवन डायरेक्शन, मतलब जो दी गई डायरेक्शन होती है या गिवन डायरेक्शन होती है उसमें क्या होता है, बॉडी या ऑब्जेक्ट किसी भी बॉडी पार्ट्स के द्वारा या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट व्हीकल्स के द्वारा पर यूनिट टाइम में जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया जाता है, मतलब जितनी डिस्टेंस कवर की जाती है उसे हम बोलते हैं वेलोसिटी। क्या करते हैं, डिस्टेंस ट्रेवल, जितनी डिस्टेंस ट्रेवल की जाती है उसको हम बोलते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है यहाँ पर, velocity is equal to displacement upon time. It's, it is vector quantity. जो वेलोसिटी होती है वो क्या है, vector quantity. It can be positive, negative and zero. यह हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव, नेगेटिव एंड जीरो किसी भी फॉर्म में हो सकती है। अब हम इसको आगे देखते हैं फॉर्मूले। एवरेज स्पीड, अब एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या है हमारा यहाँ पर, average speed is equal to total distance upon total time. क्या हो गया हमारा formula, total distance upon total time. अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी टोटल डिस्टेंस क्या हो गई, फोर्टी, और हमारा जो टोटल टाइम है वो कितना हो गया यहाँ पर टू। अगर हम टू से फोर्टी को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा हमारा आंसर, ट्वेंटी। तो हमारी जो एवरेज स्पीड होती है वो क्या होगा यहाँ पर, ट्वेंटी। इस फॉर्मूले के द्वारा हम इसकी एवरेज स्पीड निकाल सकते हैं। उसी प्रकार अगर हम देखते हैं एवरेज वेलोसिटी, अब एवरेज वेलोसिटी को निकालने के लिए क्या किया इन्होंने, average velocity is equal to initial velocity plus final velocity upon two. अब यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल के द्वारा देखते हैं कि हमारी जो इनिशियल वेलोसिटी है, मान लेते हैं कि यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी क्या है हमारी ट्वेंटी। इनिशियल वेलोसिटी हमने ट्वेंटी ली और जो फाइनल वेलोसिटी है वो हमारी क्या हो गई, एटी। एटी अपॉन टू। अब हम एटी प्लस ट्वेंटी को प्लस करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पर हमारा हंड्रेड, हंड्रेड अपॉन टू। अगर हंड्रेड को टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा, फिफ्टी। तो एवरेज वेलोसिटी क्या निकली हमारी यहाँ पर, फिफ्टी। अब इसको आगे देखते हैं हम, टाइप्स ऑफ Motion. Motion कितने प्रकार के होते हैं, तो हमारे जो मोशंस होते हैं वो टू प्रकार के होते हैं, यूनिफॉर्म Motion और नॉन यूनिफॉर्म Motion. अब हम सबसे पहले देखते हैं यूनिफॉर्म Motion. यूनिफॉर्म Motion में क्या होता है, when a body travel equal distance in equal travel of time then the motion is said to be uniform motion. Uniform motion में अगर कोई बॉडी या ऑब्जेक्ट या किसी भी व्हीकल्स इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करे तो उसे बोलते हैं हम यूनिफॉर्म Motion. मतलब दोनों का टाइमिंग सेम होना चाहिए, डिस्टेंस भी सेम और टाइमिंग भी चेंज सेम होना चाहिए। इक्वल टाइम क्या होता है, टाइम बराबर डिस्टेंस दोनों ही सेम होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, तो क्या होगा, यूनिफॉर्म Motion. इस एग्जाम्पल के द्वारा भी अगर हम देख सकते हैं कि कोई भी एक व्हीकल्स लिया, अब व्हीकल्स ए, ये यहाँ से यहाँ तक की इसकी दूरी हो गई ए, ए, ये हमारा टाइमिंग है ए, यहाँ से यहाँ तक इन्होंने 100 किलोमीटर की दूरी ए टाइम में की। उसी प्रकार इसी टाइम में 100 से 200 इक्वल टाइमिंग में इक्वल दूरी वापस डिस्टेंस में करी उन्होंने, तो इसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म Motion. अब सेकंड देखते हैं हम non uniform Motion. When a body travel unequal distance in equal travel of time, it is said to be non uniform Motion. Non uniform Motion में क्या होता है, जब कोई बॉडी या फिर व्हीकल्स ऑब्जेक्ट रहते हैं वो क्या करते हैं, इक्वल टाइम में अनइक्वल डायरेक्शन में, क्या अनइक्वल डिस्टेंस में, सॉरी इक्वल टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस को कवर करते हैं, तो इसे हम बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म Motion. यहाँ पर जैसे कि कोई सा भी एग्जाम्पल है, अब उसमें क्या था, यहाँ पर जैसे कि यहाँ से यहाँ तक हंड्रेड एक घंटे में दूरी करी थी, उसके बाद सेकेंड में क्या करा था, सेम टू हंड्रेड हंड्रेड की डिस्टेंस हो गई। अब यहाँ पर तो एक घंटे में कर ली थी, लेकिन यहाँ पर एक घंटे फाइव मिनट हो गई, तो यहाँ पर क्या हुआ, अनइक्वल डिस्टेंस हो गई या फिर अनइक्वल टाइम, तो इसे क्या बोलेंगे हम, नॉन यूनिफॉर्म मोशंस। अब हम इसको आगे देखते हैं, सिम्बॉल्स, जो हमारे डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज होती है उसके सिम्बॉल्स क्या होते हैं। सबसे पहले है हमारा डिस्टेंस। डिस्टेंस को हम कौन से सिंबल के द्वारा शो करते हैं, यहाँ पर दे रखा है एस सिंबल के द्वारा। हमेशा याद रखना ये सब सिंबल्स ताकि आपको जो इक्वेशन है उसमें प्रॉब्लम ना आए। सेकेंड है यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी को यहाँ पर क्या दर्शाया इन्होंने, यू के द्वारा, स्मॉल you के द्वारा। फिर फाइनल वेलोसिटी को क्या करा इन्होंने, वी के द्वारा दर्शाया, ये वी। टाइम को टी के द्वारा, एक्सेलरेशन को ए के द्वारा, डिस्प्लेसमेंट को डेल एस के द्वारा, स्पीड वेलोसिटी, वेलोसिटी को वी के द्वारा और speed is equal to distance upon time. इसका फॉर्मूला हम खुद से भी बना सकते हैं, स्पीड को वी के द्वारा, और देखो ये यहाँ पर डिस्टेंस का ऑलरेडी दे रखा है एस, तो यहाँ पर हम डिस्टेंस का क्या लिख देंगे, एस। और जो टाइमिंग होता है उसे हम किसके द्वारा शो करते हैं, टी के द्वारा, तो ये टी, तो स्पीड का फॉर्मूला बन जाएगा एस अपॉन टी। इस प्रकार सभी सिम्बॉल्स को हमें याद रखना है। अब हम इसको आगे देखते हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ Motion. जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, Motion को ग्राफ के रूप में कैसे रिप्रेजेंट करें उसको हम बोलते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। यह टू टाइप्स का होता है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ और वेलोसिटी टाइम ग्राफ। सबसे पहले हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ को समझते हैं। डिस्टेंस टाइम ग्राफ भी हमारा टू टाइप का हो गया यहाँ पर। देखो फर्स्ट हो गया यहाँ पर यूनिफॉर्म स्पीड वेलोसिटी और सेकंड हो गया non uniform speed velocity. First क्या है हमारा यहाँ पर ये वाला uniform speed velocity. Uniform speed velocity में क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन देखो यहाँ पर दिख रही है ये लाइन, ये सेम एक, एक स्ट्रेट लाइन हो गई, सेम सीधी लाइन हो गई, इसको बोलते हैं हम यूनिफॉर्म स्पीड ग्राफ को कि यह स्ट्रेट लाइन में होता है। अब हम देखते हैं नॉन यूनिफॉर्म। ये यहाँ पर है हमारा सेकेंड वाला नॉन यूनिफॉर्म स्पीड ग्राफ। इसमें क्या होता है, स्ट्रेट लाइन नहीं होती है। देखो ये यहाँ पर दे रखी है, स्ट्रेट लाइन नहीं है, और ये क्या करते हैं, अपवर्ड या डाउनवर्ड दोनों में होती है, दोनों में मूव कर सकती है, लेकिन स्ट्रेट लाइन में नहीं होती है। अब वेलोसिटी सेकंड देखते हैं हम यहाँ पर velocity time graph. Velocity time graph में यहाँ पर क्या दे रखा है, इसके भी दो दो मोशंस होते हैं। फर्स्ट है हमारा यूनिफॉर्म Motion, सेकंड है यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड Motion. सबसे पहले हम फर्स्ट देखते हैं इसका यूनिफॉर्म Motion. यूनिफॉर्म Motion में क्या दे रखा है, यूनिफॉर्म Motion ये वाला जो ग्राफ है इसमें क्या होता है, ये जो टी होता है ये टाइम को शो करता है और यहाँ पर we velocity को। तो यहाँ पर ये जो बीच वाली लाइन होती है ये एस रिलेटेड को शो करती है, एस रिलेटेड एस रिलेशन को शो करती है, और ये यूनिफॉर्म Motion होता है, इसमें एस रिलेशन नहीं होता है। वेलोसिटी कांस्टेंट होती है, इसकी क्या होती है, जो वेलोसिटी होती है वो सेम कांस्टेंट रहेगी उसी जगह पर, चेंज नहीं होती है। और नॉन यूनिफॉर्म एस रिलेटेड में एस रिलेटेड Motion, इसमें क्या होता है, इस प्रकार के जो Motion होते हैं वो सेम रेट के इंक्रीमेंट होते हैं, मतलब इनकी जो रेट होती है वो सेम इंक्रीमेंट होते हैं। ये एक एस रिलेशन होता है। इसमें क्या होता है, वेलोसिटी बढ़ती जाती है। यहाँ पर जो वेलोसिटी होती है वो क्या करती है, देखो ये यहाँ पर वेलोसिटी दे रखी है दोनों में, तो ये जो वेलोसिटी होती है इसकी तो हमेशा कांस्टेंट होती है और इसकी क्या होती है, हमेशा इंक्रीमेंट होती है, बढ़ती जाती है। इसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड Motion. अब इसको आगे हम देखते हैं, there are three equation of motion. हमारा जो Motion होता है उसके थ्री इक्वेशंस होती है और ये जो तीनों इक्वेशन होती है वो मोस्ट I am P होती है। आप सभी इन तीनों इक्वेशन को, मैं आपको सिर्फ इसके नेम बता देती हूँ, बाकी डिटेल्स आपको खुद से पढ़ना है इसकी। आप इसको अच्छे से सॉल्व करें। फर्स्ट क्या है इसमें, v is equal to U plus A T. ये इक्वेशन क्या है हमारी इक्वेशन फर्स्ट। इसका नेम क्या है, equation of velocity time graph. अधिकतर एग्जाम में पूछते हैं कि equation of time graph, equation of position time relation, equation of position velocity relation. Exam में इनके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन तीनों को अच्छे से करें। सेकेंड क्या है हमारा, S is equal to U T plus one upon two A T का square. Equation of position time relation, कौन सी इक्वेशन हो गई है हमारी इक्वेशन ऑफ पोजीशन। थर्ड है हमारी two A S V square minus U square, equation of position velocity relation. क्या होगा यहाँ पर वेलोसिटी रिलेशन की इक्वेशन पोजीशन है। आज का मैं टॉपिक यहीं पर कंप्लीट करती हूँ और इसके पीडीएफ में आपको सेंड कर दूँगी। आप इसके अच्छे से नोट्स कंप्लीट करें और जो आईएमपी टॉपिक है उसको अच्छे से कवर करें। Thank you so much.